Attack on Titan को काफी लोग one of the best anime मानते हैं और ऐसा शायद इसीलिए क्योंकि ना सिर्फ इसकी कॉन्सेप्ट काफी इंटरेस्टिंग सी है, बल्कि इसकी स्टोरी लाइन भी बहुत सेटिस्फाइंग है। शो के नाम से ही पता चल जाता है कि यहाँ Titans पे तगड़ा फोकस होगा और जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दूं कि Titans ये नंगे पुंगे बड़े से जीव जंतु होते हैं, काइंड ऑफ इंसान जैसे ही दिखते रहते हैं, लेकिन इंसान को बहुत चोट पहुंचाते हैं, उनके दुश्मन है। वैसे यहाँ बहुत पॉलिटिक्स है कॉम्प्लेक्स वाला, तो एक सिंपल लाइन में इसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। अब भले आज की वीडियो में हम पॉलिटिक्स पे इसके बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम नौ तरह के जो Titans दिखाए गए हैं उनको जरूर समझेंगे। बेसिकली Titans का पावर एक्सप्लेनेशन वीडियो है, तो यहाँ स्पॉयलर्स बहुत ही ज्यादा कम होंगे, लाइक छोटे मोटे, तो आराम से आप इस वीडियो को देख सकते हैं इवन if आपने Attack on Titan नहीं देख रखी है। तो बिना समय गवाए चलिए हम बात करते हैं अपने पहले टाइटन की, जो कि है आर्मर टाइटन। अब इस टाइटन के नाम से ही पता चल रहा है कि इसके पास आर्मर होने वाला है। इस टाइटन के बॉडी को एक थिक आर्मर की लेयर कवर करती है और उसे प्रोटेक्शन देती है। इसके आर्मर में इतना ताकत होता है कि सीजन वन में हमने देखा था कि कैसे आर्मर टाइटन ने शिगानशिना डिस्ट्रिक्ट के गेट्स को तोड़ दिया था। हाँ, वही डिस्ट्रिक्ट जहां एरन रहता है। अब आर्मर टाइटन की जो स्पीड होती है वो काफी स्लो होती है। ऑब्वियसली शरीर पे अगर इतना आर्मर होगा तो वो तेज नहीं चल सकता है। ऑल्दो मैं आपको एक बात बता दूं कि आर्मर टाइटन जो होते हैं वो अपने शरीर से आर्मर को काइंड ऑफ हटा सकते हैं, शेड कर सकते हैं, जिसके बाद उनकी स्पीड बढ़ जाती है। अब इनका आर्मर इतना स्ट्रांग होता है कि यूजुअली जो स्काउट्स के जो ब्लेड्स होते हैं वो भी इनके आर्मर को चीर नहीं पाते। लेकिन हमारी प्यारी हांगेजो जो कि कमांडर स्काउट्स की, उन्होंने इन्वेंशन किया है थंडर स्पीयर का। बेसिकली इसके इस्तेमाल से आर्मर टाइटन का भी आर्मर तोड़ा जा सकता है। सीजन थ्री में हमने देखा भी था कि कैसे कई लोग मिलके रेनर का, जो कि करंट आर्मर टाइटन है, उसका जबड़ा तोड़ दिया था और उसके मुंह में दे दिया था। नहीं, ये गलत साउंड कर रहा है।
Sorry sorry sorry.
I mean उसके मुंह में स्पीयर दे दिया था। तुम लोग गंदे सोच वाले इधर उधर मत सोचो। वैसे मैं आपको बता दूं कि मिड ईस्ट एलाइड फोर्स का वो एंटी टाइटन आर्टिलरी है ना, उससे भी आर्मर टाइटन को छेदा जा सकता है। तो बेसिकली इसका आर्मर किसी से भी टूट रहा है, क्या आर्मर टाइटन बनेगा रे तू?
क्या गुंडा बनेगा रे तू?
अब जिस स्पेस से Attack on Titan में टेक्नोलॉजी इवॉल्व हो रही है, हम कह सकते हैं कि आगे चल के शायद आर्मर टाइटन यूजलेस हो जाए। आई मीन सीजन फोर के शुरुआती एपिसोड में हमने देखा था कि वहां पे जो एंटी टाइटन राइफल्स वगैरह बने थे वॉर में, वही आर्मर टाइटन के आर्मर को तोड़ रहे थे। तो हम कह सकते हैं कि अपना जो आर्मर टाइटन है वो काइंड ऑफ साकुरा बनते जा रहा है। अब थोड़ा सा आर्मर टाइटन के हिस्ट्री पे अगर हम बात करते हैं तो ये भी बाकी Titans की तरह ही यमीर फ्रिट्ज के मरने के बाद ही आया था। सत्रह सौ साल से आर्मर टाइटन किसी न किसी वॉरिंग एल्डियन हाउस के पास ही रहा है और ग्रेट टाइटन वॉर के समय armour Titan nation of Marley के पास चला गया। ईयर 843 के अराउंड आर्मर टाइटन के पावर को इनहेरिट करने के लिए रेनर ब्राउन को चुना गया और इसके बाद भी काफी कुछ हुई है जिस पे हम किसी और वीडियो में बात करेंगे। बेसिकली जो पूरा हिस्ट्री है उस पर डिस्कशन होगा। वैसे अब तक आप समझ गए होंगे कि आर्मर टाइटन क्या है, और हाँ, यहाँ पे जितने भी Titans हैं उनकी हिस्ट्री काइंड ऑफ सिमिलर है, तो मैं सेम चीजें रिपीट नहीं करूंगा, बस जो डिफरेंट होगा वो मैं आपको बता दूंगा। खैर, अगले टाइटन जिसकी हम बात करने वाले हैं उसका नाम है colossal titan. Colossal titan hit and miss की तरह है। आई I mean mean, कभी कभी ये काफी यूजफुल है, वहीं कहीं कहीं काफी यूजलेस है। ये टाइटन 60 मीटर लंबा है। जी हाँ, अगर इतना लंबा चौड़ा है तो ऑब्वियसली इसके अंदर ताकत भी बहुत होगी। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि इसने एक किक में वॉल मारिया को तबाह कर दिया था। नहीं, तबाह ह्यूमंस होते हैं ना, वॉल को ध्वस्त कर दिया था। ध्वस्त ज्यादा अच्छा वर्ड है। वैसे बड़े साइज का घाटा यह है कि इसकी स्पीड उतनी अच्छी नहीं है। साथ ही हम ये भी कह सकते हैं कि इसके जो हाथ है वो इसके बॉडी के कंपैरिजन में थोड़े से छोटे हैं। सो वी कैन कंक्लूड कि इसके पैर में ज्यादा ताकत है इसके हाथ से। अब Colossal Titan के बड़े शरीर की वजह से ये क्लोज कॉम्बैट में ज्यादा यूजफुल नहीं है। प्लस मैंने आपको बताया है कि ये स्लो है, तो ऐसे में स्काउट जो है इसके गर्दन तक बहुत ही आसानी से पहुंच सकते हैं। लेकिन उस टाइम इसकी एक दूसरी पावर काम आती है। इस पावर की मदद से Colossal Titan अपने बॉडी से हॉट स्टीम रिलीज करता है, जिससे वो आसपास के सभी लोगों को उड़ा देगा। अब इसकी जो मेन पावर है वो ये कि अपने ट्रांसफॉर्मेशन के टाइम ये एक काइंड ऑफ छोटा सा एक्सप्लोजन करता है। अब मैं छोटा बोल रहा हूं, लेकिन इस एक्सप्लोजन की जो मारक क्षमता है वो एक छोटे न्यूक्लियर रिएक्टर जितनी है। तो ये छोटा मगर मोटा सा एक्सप्लोजन जो है वो आसपास के सभी चीजों को तबाह कर सकता है। वैसे मैं आपको बता दूं कि Colossal Titan जो होते हैं वो अपने एक्सप्लोजन्स को कंट्रोल भी कर सकते हैं। जी हाँ, ताकि ये अपने ही ट्रूप्स को ना मार गिराए, मतलब इंटेंसिटी को घटा देना, बढ़ा देना इत्यादि। तो ओवरऑल आप देख पा रहे होंगे कि कैसे ये टाइटन बड़े बड़े झुंड जो होते हैं आर्मीज के, उसको खत्म करने के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन क्लोज कॉम्बैट में उतना कुछ खास नहीं है। इसलिए मैंने कहा था यूजफुल भी है, यूजलेस भी है। वैसे अभी इस वीडियो में सात और Titans बचे हैं जो कि इससे बहुत ही बेहतर भी हैं, खराब भी हैं, तो उनको जानने के लिए वीडियो में बने रहो, पूरा देखो। और हाँ, ईयर 843 में बर्थहोल्ड हूवर को चुना गया था आर्मर टाइटन के Powers को इनहेरिट करने के लिए। तो इतनी इंफॉर्मेशन दे दी है, मजा तो आ रहा होगा वीडियो में। मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक करो, साथ ही मेरे Social Handles का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में होगा, समझ रहे हो? Instagram और Discord यही दो है, तो दोनों पे जाके चेकआउट कर लो, कर लो लाइक वगैरह जो भी होता है, फॉलो कर लो प्लीज, वहां भी बहुत इंजॉयमेंट मिलेगा, सच बता रहा हूँ। खैर, तीसरे नंबर पे हम जिस टाइटन की बात करने वाले हैं वो है फीमेल टाइटन। अब ये टाइटन कोई डिफरेंट नहीं है, जस्ट that कि इस टाइटन की बॉडी जो है वो फीमेल की बॉडी को रिप्रेजेंट करती है। इसके पास ऐसा कोई स्पेशल पावर तो नहीं है, लेकिन हाँ, इसकी साइज काफी कंसिडरेबल है। ये टाइटन क्लोज कॉम्बैट के लिए ज्यादातर यूज करी जाती है क्योंकि इसकी जो स्टैमिना है और इसकी जो मोबिलिटी है वो बहुत ही बढ़िया है। बेसिकली कहा जाए तो ये टाइटन लंबे समय तक लड़ सकती है, दौड़ सकती है, भाग सकती है, वो भी बिना थके। फीमेल टाइटन शिफ्टर जो होती है, अगर वो किसी तरह के डेंजर में हो तो उनकी बॉडी जो है वो काइंड ऑफ एक कुकून में हाइड हो जाती है, जो कि काफी हार्ड शेल होता है, मतलब एक क्रिस्टल की तरह आप कह सकते हो। वैसे उसकी हार्डनेस कितनी है ये नहीं पता, डायमंड जितनी हो सकती है। वैसे इन जनरल भी जो फीमेल Titans हैं वो अपने शरीर को हार्ड कर सकती है और उनके पास एक अजीब सा पावर है, मतलब कि जब वो चिल्लाएंगी ना तो दूसरे Titans जो है वो फीमेल टाइटन की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। अब अट्रैक्ट यानी कि आकर्षित क्यों होते हैं? क्योंकि वो फीमेल है, इतना तो दिमाग लगाओ यार। वैसे इस आकर्षण का डाउन साइड ये है कि जो भी Titans आकर्षित होकर फीमेल टाइटन के पास आते हैं वो फीमेल टाइटन को मार के खा जाते हैं। अब मुझसे मत पूछना कि इस प्यार को मैं क्या नाम दूं। वैसे ओमनी डायरेक्शनल मोबिलिटी गियर का इस्तेमाल करके फीमेल टाइटन शिफ्टर्स जो होती हैं वो शरीर से अलग हो सकती हैं जब दूसरे Titans फीमेल Titans को खा रहे हो। वुंड से वहां धुआं धुआं भी हो जाएगा, जिसको एज ए कवर भी इस्तेमाल किया जा सकता है फीमेल टाइटन शिफ्टर के द्वारा। अब ईयर 843 में एनी को चूज किया गया था ताकि वो फीमेल टाइटन के पावर को इनहेरिट कर सके। मूविंग ऑन, अगला जो टाइटन है वो है जॉ टाइटन, और ये मुझे काफी पसंद है क्योंकि इसे एक असॉल्ट वेपन की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। जी हाँ, इसके छोटे साइज को देख के ये मत समझना कि ये भाई कैसा टाइटन है, नहीं नहीं नहीं, इसका छोटा साइज भी बहुत हेल्पफुल है और ये बहुत ही ज्यादा फास्ट है। इसके जो जॉज हैं और क्लॉज हैं ये दोनों इतने स्ट्रांग होते हैं कि इससे ये ना सिर्फ मैन मेड चीजों को चबा सकता है बल्कि दूसरे Titans पे भी अटैक कर सकता है। वो लाइन आपने सुन रखी है ना, छोटा पैक बड़ा धमाका। वेल, ये लाइन जॉ टाइटन के लिए एकदम उपयुक्त है। सो बेसिकली ये साइज में भले ही छोटा है लेकिन इसकी जो तेज स्पीड है और इसके जो स्ट्रॉन्ग जॉज हैं ये बुलेट्स तक को आराम से झेल सकते हैं। तो अगर आप देखें तो जॉ Titans की जो एबिलिटीज है इसकी मदद से ये बड़े बड़े Titans को हरा सकता है। अगर हरा नहीं भी पाया तो एटलीस्ट इंजर्ड तो जरूर कर देगा। ऑल्दो यहां मैं पॉइंट आउट करना चाहूंगा कि everything is not good about Jaw Titan, क्योंकि इसकी साइज छोटी है तो कहीं ना कहीं ये वीक जरूर है। ईयर 843 के बाद जॉ टाइटन के पावर को मार्शल ने इनहेरिट किया था और एनिमे जो फिलहाल जॉ टाइटन को हम देखते हैं उसके पास फ्लाइंग की भी एबिलिटी है। मतलब देख रहे हो बंदा कितना यूजफुल है, मतलब लिटरली अपने जॉ से वो हार्ड एंड टाइटन आर्मर है ना उसको तक चबा सकता है। भैया इतना जॉ स्ट्रेंथ तो मेरे जुकी के पास है बस। अब जॉ टाइटन की हिस्ट्री में हम कई फीट्स देख पाते हैं जिसपे अगेन हम हिस्ट्री वाली वीडियो में बात करेंगे, तो हाँ उस वीडियो को नहीं मिस करना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लेना। चलो फिर हम आगे बढ़ते हैं अपने पांचवें टाइटन की ओर जो कि है बीस्ट टाइटन। अब बीस्ट टाइटन जो है वो काइंड ऑफ यूनिक है। इसके बॉडी पे गोरिल्ला की तरह ब्राउन हेयर्स है और ये 17 मीटर लंबा है। अब बात यही खत्म नहीं होती क्योंकि ये टाइटन बोल भी सकता है। हाँ मतलब इमेजिन करके देखो, एक लिटरली 17 मीटर लंबा जानवर बालों से भरा हुआ जो कि आपसे बातें कर रहा हो। लेकिन ये इसकी मेन पावर नहीं है क्योंकि जीक का जो बीस्ट टाइटन है वो नॉर्मल लोगों को Titans में बदल सकता है। जी हाँ, जो भी इंसान इसके स्पाइनल फ्लूइड को इनटेक कर ले वो एक टाइटन में तब्दील हो जाएगा। ऑल्दो उसे ट्रांसफॉर्म करने के लिए बीस्ट टाइटन को चिल्लाना पड़ता है। अब जीक के बीस्ट टाइटन के पास एक ह्यूमन वाली पावर भी है। वो बड़े बड़े पत्थरों को छोटे छोटे पीसेस में बदल सकता है एंड then उससे एक सटीक एम लगा सकता है कहीं पे भी किसी पे भी। मतलब हम कह सकते हैं रियल लाइफ का एम बॉट है। अब देखो जो बीस्ट टाइटन का जानवर रूपी स्वरूप है वो एक्चुअली उसके यूजर के हिसाब से अलग होता है। जी हाँ, एओटी के लोड में हम देख पाए हैं कि कई ऐसे टाइटन शिफ्टर्स भी हुए थे, मतलब बीस्ट टाइटन वाले, जो कि डायनासोर थे। अरे डायनासोर छोड़ो, स्नेक, रैबिट, गोट, क्रोकोडाइल, मतलब सब हुए हैं। यही वजह है कि शायद बीस्ट टाइटन की जो हिस्ट्री है वो भी थोड़ी अलग सी है। बेसिकली ये 829 में टॉम ने बीस्ट टाइटन के पावर को इनहेरिट किया था, लेकिन तेरह साल बाद जीक को ये पावर मिली। इस पे अपन अलग से किसी वीडियो में डिस्कस करेंगे, वरना वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। यहाँ सिर्फ टाइटन के Powers पे बात कर रहे हैं। तो अगले टाइटन जिसकी हम बात करने वाले हैं वो है कार्ट टाइटन। अब कार्ट टाइटन का जैसा नाम है वैसा ही उसका काम है, यानी जनरली स्पीकिंग कि वो सिर्फ सामान ले जाने के लिए ही काम आता है। वैसे दूसरा काम भी है बट जनरली बोल रहा हूं। इस टाइटन की जो इंड्योरेंस और स्टैमिना है ये इसे लॉन्ग मिशन के लिए बहुत ही सटीक बनाती है। ये फाइटिंग में तो ज्यादा काम का नहीं है, लेकिन इसके पिट्ठी के ऊपर अगर आप एक मशीन गन लगा के दर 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 फायरिंग मारोगे ना तो यूजफुल हो जाएगा। कार्ट टाइटन की जो शक्ल है वो बड़ी गंदी सी है, लेकिन इसके अंदर टाइटन शिफ्टर पीक है ना वो बहुत ही <coughs> मतलब सुभजीत ये सब क्या दिखा रहे हो ऑडियंस को, कंट्रोल।
कंट्रोल।
अब कार्ट टाइटन जो है वो अपने फॉर्म को काफी समय के लिए होल्ड कर सकता है और कई बार ट्रांसफॉर्म कर सकता है। आई I mean mean, ये सौ सौ बार भी ट्रांसफॉर्म हो सकता है, स्टिल इसके जो शिफ्टर होगा उसको कोई फटीग फील नहीं होगा। लेकिन इसका जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो काफी वीक है। मतलब हम कह सकते हैं कि अगर कार्ट टाइटन को लड़ाई के वक्त चोट लग जाती है तो इसका जो टाइटन शिफ्टर होगा उसको हील करने में काफी वक्त लग जाता है। अब यहाँ हील से मतलब रीजनरेट भी होता है, ये लोग कर पाते हैं, आपको पता ही होगा, आप लोग तेज हो। अब कार्ट टाइटन जो होते हैं वो अपने क्वाड्रिपीडल फॉर्म में होते हैं, मतलब नाम सुन के आप समझ पा रहे होंगे कि मतलब दोनों हाथ दोनों पैर, मतलब बेसिकली अपने चारों लिम्स पे होते हैं। अब चार लिम्स पे होने के कारण ऑब्वियसली ये काफी फास्ट है, लेकिन इसका एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक भी है। तो बेसिकली कार्ट टाइटन के जो इनहेरिटर होते हैं, मतलब जिनके पास ये पावर होती है, वो लंबे समय तक इस फॉर्म में ही रहते हैं, मतलब चारों पैर पे इस तरह से, तो वो अपने नॉर्मल फॉर्म में भी जो है ना ठीक से चलना ही भूल जाते हैं। जी हाँ, या तो वो चारों पैर पे क्रॉल करेंगे या फिर उनको क्रचेस का सहारा लेना होगा चलने के लिए। यही वजह है कि हम पीक को हमेशा क्रॉल करते हुए देख पाते हैं या फिर वो क्रचेस का सहारा लेती है चलने के लिए। अब ये 843 के अराउंड पीक फिंगर को चुना गया था कार्ट टाइटन के पावर को इनहेरिट करने के लिए। खैर आगे हम जिस टाइटन की बात करने वाले हैं उसका नाम है वॉर हैमर टाइटन। इस टाइटन के पास एक ओवर पावर्ड एबिलिटी है और वो ये कि वो अपने हार्डनिंग का इस्तेमाल करके वेपन्स बना सकता है। ये उन वेपन्स को अंडरग्राउंड से भी निकाल सकता है और अपने ओपोनेंट पे अचानक से स्ट्राइक कर सकता है। इस टाइटन की खास बात यह है कि ये फ्लेक्सिबल वेपन भी बना सकता है, जैसे कि क्रॉसबो का स्ट्रिंग होता है ना, वो तक बना लेगा। अब इस टाइटन के बारे में हमें एनिमे में ज्यादा देखने को नहीं मिला और इसकी वजह यह है कि एरेन ने इसको ज्यादा स्क्रीन टाइम दिया ही नहीं, मतलब दो एपिसोड के अंदर ही उसे खा गया। अब फीमेल टाइटन की तरह ये टाइटन भी अपनी बॉडी को हार्डन्ड क्रिस्टल में बंद करके अंडरग्राउंड छिपा सकता है। टाइटन शिफ्टर की बॉडी और टाइटन की बॉडी एक रोप से कनेक्ट होती है जो कि उसी के फ्लेश से बनी होती है। डिफरेंस ये है फीमेल टाइटन से कि फीमेल टाइटन के केस में जो उसका शिफ्टर होती है वो काइंड ऑफ अनकॉन्शियस या ऐसा हम मान सकते हैं, लेकिन यहाँ जो शिफ्टर है वो बेसिकली कंट्रोल करता रहता है। तो बेसिकली ऐसा करके वॉर हैमर टाइटन करता यह है कि अपनी जो मेन बॉडी है उसको सिक्योर कर लेता है और अगर कोई उसका गला काट भी दे पीछे से तो भाई मेन बॉडी नहीं मरेगा, मतलब वॉर हैमर टाइटन खत्म नहीं होगा। अब आप पूछोगे कि वेल एरेन ने दिन कैसे इसे मार दिया था? थोड़ा सा स्पॉइलर दे रहा हूं। बेसिकली एरेन भैया जॉ टाइटन के जॉ की मदद से इसके जो क्रिस्टल वाली चीज होती है उसको तोड़ के बॉडी को खा गया था। मतलब समझ रहे हो, एरेन भैया भी अपने ओपी हैं। अब वॉर हैमर टाइटन की जो पावर है वो ताइबुर फैमिली में चलती आ रही है और फिलहाल इसे लारा ताइबुर इनहेरिट करी है। मूविंग ऑन, आठवें टाइटन जिसकी हम बात करने वाले हैं वो है अटैक टाइटन। अब हमने एरेन के जिस अटैक टाइटन को देखा है वो काफी ओपी है, लेकिन इन जनरल अटैक टाइटन इतने ओपी नहीं होते हैं। समझ नहीं आई बात? धैर्य रखो, सब समझाता हूं। तो बेसिकली एरेन का जो अटैक टाइटन है वो कहीं ना कहीं आर्मर्ड टाइटन और फाउंडिंग टाइटन का मिक्स है, तो ऐसे में उसके पास बहुत सारे Powers हैं और वो एक करंट रिप्रेजेंटेशन नहीं है अटैक टाइटन का। नाउ एरेन अपने कर्मों से और ज्यादा अपने बाप के कर्मों से इन Powers को पाया है, तो इसीलिए वो इतना ज्यादा ओपी है। देख रहा है विनोद कैसे यहाँ भी नेपोटिज्म चल रहा है। वैसे मैं आपको आर्मर्ड टाइटन के बारे में बता ही दिया हूं और आगे मैं आपको फाउंडिंग टाइटन के बारे में बताऊंगा ही इसी वीडियो में। दोनों को मिक्स कर दो, बन गया एरन का अटैक टाइटन। हाँ पता है मुझे थोड़े डिफरेंसेस हैं, इनफैक्ट एनिमे में तीन तरह के अटैक टाइटन दिखाए गए हैं, बट ध्यान रखो अटैक टाइटन पे जो है ना हम किसी और वीडियो में ढंग से डिस्कस करेंगे, क्योंकि उसको समझाने के लिए आपको हिस्ट्री भी जाननी होगी और जैसा मैंने बताया हिस्ट्री पे एक अलग वीडियो आएगी, कितनी बार बोलूं ये बात। तो ऐसे में हम आगे बढ़ जाते हैं। So last but certainly not the least, founding titan. Founding titan को हम पूरे एओटी यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्ग टाइटन कह सकते हैं। ये एक एक्सक्लूसिव टाइटन है, मतलब जिन लोगों के अंदर रॉयल ब्लड है वही इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस टाइटन के पास बहुत सारी ओवरपावर्ड एबिलिटीज है, तो एक एक करके हम उन सब पे बात कर लेते हैं। तो पहला है टाइटन क्रिएशन। इस पावर का इस्तेमाल करके फाउंडिंग टाइटन किसी भी एल्डियन को कोई भी टाइटन बना सकते हैं। भाई मतलब किसी को भी टाइटन में ट्रांसफॉर्म कर देना, इससे बड़ी पावर क्या चाहिए? ये एक ही पावर ओपी है। इसी पावर का इस्तेमाल करके वॉल्स के अंदर Titans बनाए गए थे। अगला है टाइटन कंट्रोल। तो बेसिकली फाउंडिंग टाइटन जो होते हैं वो चिल्ला के किसी भी टाइटन को कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब टाइटन बनाएंगे फिर उसको कंट्रोल भी कर लेंगे। अरे भैया पता है कि तुम बहुत ज्यादा ओपी हो, इतना भी शो ऑफ मत करो। अब अब जब मैं चिल्लाना बोल रहा हूं तो यहाँ गला फाड़ के चिल्लाने की जरूरत नहीं है, साथ ही वो जो ह्यूमन फॉर्म में अपने होंगे तब भी ऐसा कर सकते हैं। इसलिए मैं कहता हूं फाउंडिंग टाइटन जो है वो सारे Titans का बाप है, मतलब लिटरल बाप। हमारे भी जो पापा होते हैं वो हमको चिल्ला के ही कंट्रोल करते हैं ना, ए पढ़ाई क्यों नहीं कर रहा, ये काम करो वो काम करो। ऐसे ही फाउंडिंग टाइटन भी कंट्रोल करता है अपने बच्चों को।
मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस।
नाउ अगला पावर है मेमोरी मैनिपुलेशन। तो बेसिकली फाउंडिंग Titans जो है वो एल्डियंस के मेमोरी को मैनिपुलेट कर सकते हैं और इरेज भी कर सकते हैं। किंग्स ने भी सेंचुरीज पहले इस पावर का इस्तेमाल किया था और उस पर हम किस वीडियो में बात करेंगे, हिस्ट्री वाली वीडियो में। देन आता है बॉडी मैनिपुलेशन। तो बेसिकली फाउंडिंग टाइटन जो होते हैं वो एल्डियंस के बॉडी को मैनिपुलेट कर सकते हैं, मतलब उनका साइज छोटा कर सकते हैं या कुछ और। देन इसके पास टेलीपैथी भी है। जी हाँ, ये किसी भी एल्डियन से मन में ही बात कर सकता है और कहीं से भी। ये पॉसिबल है क्योंकि एल्डियंस और फाउंडिंग टाइटन द पाथ से कनेक्टेड है। द पाथ एक ऐसी जगह है जहां पे यमीर, जो कि सबसे पहली टाइटन थी और जो कि Titans को क्रिएट करी है, वो किंग्स की स्लेवरी किया करती थी। ये जो पूरी चीज है ना वो किंग्स के हिस्ट्री से बेसिकली कनेक्टेड है और वो वाली वीडियो अब नहीं बोलूँगा मैं, इस वीडियो में दस बार बोल चुका हूँ हिस्ट्री वाली वीडियो, हिस्ट्री वाली वीडियो, लेकिन हाँ वो हिस्ट्री वाली वीडियो तब आएगी जब इस वीडियो पे कम से कम पंद्रह के लाइक्स होंगे। सही बता रहा हूँ, नहीं तो मैं नहीं लाऊंगा। तुम लोग नहीं करते हो और लाइक्स कंप्लीट, फिर भी मैं वीडियो लेके आता हूँ, इतना लॉयल हूँ मैं। लेकिन इस बार फिफ्टीन के लाइक्स नहीं आए तो मैं नहीं लेके आऊंगा, सही बता रहा हूँ। पता है तुमको भी लेके आ जाऊंगा, लेकिन कर दो यार फिफ्टीन के। वैसे ये वीडियो खत्म नहीं हुई ये वाली, एक और पावर बताता हूँ सबसे अच्छी वाली। सो Attack Titan के पास जो फ्यूचर मेमोरी इनहेरिटेंस है वो फाउंडिंग टाइटन के पास भी है, जहां वो इनहेरिट कर सकता है मेमोरी को अपने फ्यूचर जो उसके इनहेरिटर्स होंगे उनसे। मतलब हम कह सकते हैं कि फाउंडिंग टाइटन का जो यूजर होता है वो टाइम को नॉन लीनियर वे में देखता है, मतलब कि पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर सब एक साथ। अब आप सोच रहे हो कि भैया ये तो बहुत ओपी पावर है, है, लेकिन इसका एक डाउन साइड भी है, और वो ये कि जो फाउंडिंग Titans के जो अंदर होते हैं उनके इनहेरिटर्स, उसको फ्लो ऑफ इवेंट्स के साथ ही चलना होगा। मतलब अगर कुछ अलग करना है उनको तो वो उनके लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि फाउंडिंग टाइटन का कोई जोड़ नहीं है, और अगर तुमको टाइटन बनना है तो फाउंडिंग ही बनो, ये कोलोसल वोलोसल के चक्कर में मत पड़ो। वैसे यहाँ जो लोग तेज होंगे वो पॉइंट आउट कर देंगे कि भाई तुमने Attack Titan और फाउंडिंग टाइटन के हिस्ट्री पे बिल्कुल भी बात नहीं किया, बाकी पे तो बता रहे थे कि ईयर कुछ कुछ, इसमें तो कुछ बोला ही नहीं। यहाँ पे अगेन मैं हिस्ट्री वाली बात बोल दूंगा, तुम लोग गुस्सा हो जाओगे तो मैं बोलूंगा नहीं, समझ गए हो तुम लोग आंसर क्या है, क्यों नहीं बताया। वैसे जितनी बार मैं यहाँ हिस्ट्री वाले अपने वीडियो को प्रीच कर रहा हूँ ना, उतना अगर मैं बोला होता तुम लोग को सब्सक्राइब करें तो आज मेरे 150 के सब्सक्राइबर होते, 100 के जस्ट हुए हैं, वैसे 110 के हो गए। Thank you very much. तो इसी के साथ मैंने वीडियो में सारे Titans को एक्सप्लेन कर दिया है और उम्मीद करता हूं आपको यहाँ कुछ ना कुछ अच्छा जानने को मिला होगा। अगर आप पहले से जानते होंगे तो भी आपको वीडियो एंटरटेनिंग जरूर लगी होगी। ऐसा है तो वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपको पता है कि इस वीडियो पे लाइक एम कितना है, 15,000 लाइक्स। मैं लाइक टारगेट इसलिए रखता हूं ताकि मुझे पता चल सके कि आप लोग इस टॉपिक में इंटरेस्टेड है भी या नहीं, क्योंकि अगर इंटरेस्टेड है तो इस पर मैं और भी वीडियोस लेके आऊंगा जैसे हिस्ट्री वाली, और नहीं इंटरेस्टेड है तो यहीं पे इसको खत्म कर देंगे। और वीडियो में यहां तक बने हो तो वीडियो को शेयर भी करना, हमें Instagram पे, Discord पे, हर जगह पे फॉलो कर लेना, एंड then channel को सब्सक्राइब भी करना। I will see you guys in next one. Peace out.